Hello everyone, welcome to The Phidias academy. आप सभी का DAILY CURRENT AFFAIRS में मैं KAPIL SHANDILYA आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी डेली रूटीन में जो पढ़ाई है वो अच्छे से चल रही है। चलिए सुबह सुबह स्टार्ट करते हैं, दस क्वेश्चन जो CURRENT AFFAIRS के हैं उससे शुरू करते हैं। आप सभी हमें सजेस्ट कर सकते हैं, आपके ओपिनियन जो है वो मायने रखेंगे हमारे लिए। आप हमें जो भी इम्प्रूवमेंट हम कर सकते हैं उसके बारे में सजेशन दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अगर आप सभी ने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और आप हमारी DAILY CURRENT AFFAIRS की जो क्लासेस हैं उससे जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, The Phidias academy नाम से यूट्यूब चैनल को। और इसके अलावा अलग अलग जॉब्स की प्रिपरेशन से रिलेटेड मटेरियल के लिए और सूचनाओं के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो The Phidias academy नाम से ही आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। First question is, which organisation has launch the planetarium innovation challenge? किस संगठन ने प्लेनेटेरियम इनोवेशन चैलेंज को लॉन्च किया है? तो आप सभी को थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जैसे यहाँ पर प्लेनेटेरियम दिया हुआ है तो आपको बिरला प्लेनेटेरियम सीधा आंसर दिखाई देता है, असल में ये आंसर नहीं है। तो आपको थोड़ा सा इस चीज में नहीं घुसना है या बहना नहीं है। तो हमारा सही आंसर यहाँ पर माईगोव इंडिया, इसरो या नीति आयोग या बिरला प्लेनेटेरियम में से एक है। अगर आपको आंसर पता है तो आप अपना जवाब दे सकते हैं, अपने आप को जज कर सकते हैं, टेस्ट की तरह से आपके रोजाना क्वेश्चन हो सकते हैं। चलिए, इसका सही आंसर होगा माई गवर्नमेंट इंडिया। ये माई गॉव नाम से एक प्ले स्टोर पर जो है ऐप भी है, इसके अलावा इस नाम से एक वेबसाइट भी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है, जिस पर गवर्नमेंट जो है अलग अलग योजनाओं की सजेशंस लोगों से मांगती रहती है, सर्वे करती रहती है। कोई लॉ लेके आ रहे हैं तो उसके बारे में लोगों के क्या ओपिनियन है, सजेशन है, वो उनको उसमें शामिल करने की कोशिश करती है। तो ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसके बारे में अभी जो है बात की। तो थोड़ा सा इसका डिटेल में हम पढ़ लेते हैं कि असल में है क्या। The planetarium innovation challenge has been launched by the MyGov India for tech entrepreneurs and Indian startup. Startup जो जो कोई नई बिजनेस शुरू करने वाले लोग हैं, जो कोई नया बिजनेस सेटअप करने वाले लोग हैं, उनके लिए स्टार्टअप यूज किया जा सकता है। एंटरप्रेनर भी उन्हें ही कहा जाता है जो बिजनेसमैन होते हैं, ठीक है। This planetarium challenge was launch with the primary aim of bringing together local startups and tech firms. देखिए टेक फर्म्स जो बड़ी बड़ी टेक फर्म्स है और जो लोकल स्टार्टअप है, छोटे जो उद्यमी है, उनको जो है इसका प्राइमरी एम क्या है, उनको टुगेदर एक साथ लाने के लिए किया गया है। That have potential to build indigenous planetarium system, जिनके अंदर पोटेंशियल है कि वो भारतीय स्थानीय जो है प्लेनेटेरियम सिस्टम जो है सॉफ्टवेयर बना सकते हैं। तो देखिए एक तो बड़ी फर्म होती है और एक जिसने अभी शुरू किया है, इनके पास टैलेंट है लेकिन इनके पास पैसा नहीं है, स्पॉन्सर नहीं है, लेकिन इनके पास टैलेंट नहीं है और उनके पास पैसा है, ठीक है। तो इस तरीके से ये इनको अगर दोनों को मिला लिया जाए, इन दोनों के जो है संगम से कोई ऐसी चीज ईजाद की जाए जो इंडिजिनस हो, जो भारतीय हो बनी हुई, ठीक है, तो हमारे यहाँ पर एक बहुत बड़ा इनपुट बन सकता है। This system software must be built by using latest technology. ये सिस्टम सॉफ्टवेयर जो बनाया जाएगा वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, जैसे वर्चुअल रियलिटी है, आपने देखा होगा थ्री डी वगैरह की मूवीज आ रही हैं, ऑगमेंटेड रियलिटी आ रही है, थ्री डी होलोग्राम वगैरह आ रहे हैं, मर्ज रियलिटी, तो इन दोनों को एक मिक्स रूप है उसको कहते हैं। तो हिंदी में मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, तो वही बात है कि ये स्टार्टअप्स को जोड़ने के लिए इसके बारे में पहल की जा रही है। अब है सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन कहता है recently which country has applied to join the Asia Pacific trade grouping. अभी रिसेंटली हाल ही में किस देश ने एशिया प्रशांत मुक्त व्यापार समूह में शामिल होने के लिए आवेदन किया है? तो हमारा इंस्टिंक्ट इंडिया पे जाता है, लेकिन इसका आंसर इंडिया नहीं है। India, Japan, China, Singapore. Please अपना आंसर जल्दी से दीजिए और हम आपको आंसर बता देते हैं। इसका सही आंसर होगा China. China is the country जिसने हाल ही में एशिया प्रशांत मुक्त व्यापार समूह में शामिल होने का आवेदन किया है। थोड़ा सा हम जान लेते हैं कि ये एशिया प्रशांत समूह असल में है क्या। तो China has applied to join Asia Pacific trade free trade grouping composed of 11 countries. सबसे पहले देखिए एशिया पैसिफिक ट्रेड ग्रुपिंग जो है उसमें 11 कंट्रीज हैं। To increase its influence in international politics, तो इंटरनेशनल राजनीति में जो है इसने अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाना चाहता है, इसलिए इस ग्रुप को भी वो ज्वाइन करना चाहता है। Chinese commerce minister Wang Wentao submitted application to the trade minister of New Zealand. New Zealand के ट्रेड मिनिस्टर को इसके लिए जो है इसने एप्लीकेशन दे दी है as a representative of the comprehensive progress agreement for trans Pacific partnership. ये क्या है? Trade of trade minister of G, G New Zealand जो है वो रिप्रेजेंटेटिव है किसका? कंप्रीहेंसिव एंड प्रोग्रेसिव एग्रीमेंट जो ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप है उसका रिप्रेजेंटेटिव फिलहाल जो है ट्रेड मिनिस्टर ऑफ न्यूजीलैंड है, इसलिए इसको एप्लीकेशन दी है इसने। और द एशिया पैसिफिक ट्रेड भी जिसको कहते हैं, इसका दूसरा नाम ये भी है ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप या एशिया पैसिफिक ट्रेड, दो नाम है। सीपीटीपीपी इसका फुल फॉर्म पूछ सकता है। Was a group promoted by former USA president Barack Obama. इसका, इसको प्रपोज किया था पहले जो इस अब से पहले तो जो वो थे डोनाल्ड ट्रंप थे, लेकिन उससे भी पहले जो प्रेसिडेंट थे बराक ओबामा, उन्होंने इसको शुरू किया था to increase its relation with Asia, ठीक है। लेकिन अब चाइना भी इसमें ज्वाइन कर रहा है, तो इसके अंदर ध्यान रखना है कि इंडिया जो है एशिया पैसिफिक ट्रेड का पार्ट नहीं है। Brunei, Australia, Canada, Chile, Japan, Malaysia, Mexico, Peru, Singapore, New Zealand, Vietnam, ठीक है, तो ये सारे देश इसमें शामिल है, लेकिन India is not part of Asia Pacific trade और ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप, इसका पार्ट इंडिया नहीं है। तो इंडिया को ऑप्शन में डालेगा और क्वेश्चन को क्रिएट किया जाएगा। हर बार ऐसे ही क्वेश्चन जो है क्रिएट करने की टेंडेंसी रहेगी। अब देखिए एक आईएनएस विराट से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आईएनएस सॉरी आईएनएस ऐरावत से। INS Airavat reached which country in August two twenty 2021 as part of Mission Sagar. तो मिशन सागर जो है एक प्रोजेक्ट भारत सरकार ने लॉन्च किया हुआ है, जो आसपास के जो नेबर्स हैं उनको हेल्प करने के लिए किसी भी दिक्कत में अगर कोई असल हालांकि आस, अब आसपास के ज़्यादातर देशों में ये जा सकता है, लेकिन ये देखिए यहाँ नहीं जा सकता। एक ऑप्शन आप एलिमिनेट कर सकते हैं। इसका रीज़न ये है कि Afghanistan is a land and lock country, इसके किसी भी कोस्ट पर समुद्र नहीं लगता है। एक तरफ ईरान है, पाकिस्तान है, तो यहाँ तो हम मिशन सागर आईएनएस ऐरावत नहीं भेज सकते जो हमारा समुद्री जहाज है। तो श्रीलंका, वियतनाम, मलेशिया इनमें से हो सकता है। इसका सही आंसर होगा वियतनाम। वियतनाम जो है कंट्री है जिसका चाइना के साथ डिस्प्यूट है, ठीक है। चाइना जो है इसके समुद्र पे सारे पे अधिकार दिखाता है, लेकिन वियतनाम के उसी समुद्र में इंडिया जो है काफ़ी सारे प्रोजेक्ट कर रहा है ताकि वियतनाम जो है दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, तो इस तरीके से भारत का दोस्त जो है वियतनाम हो गया है। भारत वहाँ के समुद्र में काफ़ी प्रोजेक्ट जो है ऑयल रिफाइनरीज वगैरह लगा रहा है, ठीक है, तो वो चाइना को काउंटर करने के लिए, इसलिए जो है भारत जो है वहाँ पर पहुंचा है अपना आईएनएस ऐरावत लेके। किस लिए? उसकी हेल्प के लिए। कौन सी हेल्प वो भी देख लेते हैं। Indian vessel INS Airavat has reached recent, recent, recently Ho Chi Minh City. This is the capital of Vietnam, ठीक है। हो ची मिन सिटी जो है पोर्ट जो है वियतनाम में है। As a part of Mission Sagar the vessel has shipped 100 metric ton of liquid medical oxygen. क्योंकि लोग अभी कोरोना पेंडेमिक चल रहा है कोविड नाइन्टीन, उसके दौरान ऑक्सीजन की बड़ी दिक्कत है, तो भारत ने उनको हेल्प भेजी है। शायद वहां पर तीसरी लहर के लक्षण आ गए हैं, तो 300 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर भी भेजे हैं, ठीक है, और 10 एलपीएम कैपेसिटी के हैं ये to fight against the COVID nineteen pandemic. Sagar stand, Sagar की फुल फॉर्म क्या है? Stand for security and growth for all in the region. तो security and growth for all in the region, तो सबकी security. Under which India has been helping its neighbour at time of stress. जब भी वो किसी दिक्कत में होते हैं, स्ट्रेस तनाव में होते हैं, इंडिया अपने नेबर्स को हेल्प कर रहा है, ठीक है, ये उसका पार्ट है, इसलिए इंडिया को ने वहां पर भेजा है। Next question is what is the name of currency floated by IMF whose quota for India has been recently increased. वो कौन सी मुद्रा है, आईएमएफ द्वारा जारी मुद्रा का क्या नाम है जिसका भारत के लिए कोटा हाल ही में बढ़ा दिया गया है, ठीक है। भारत आईएमएफ एक संस्था है जो कि इमरजेंसी के टाइम पे जो है फंड मुहैया करवाती है देशों को, लेकिन इस ये अपनी टर्म कंडीशन भी लगाती है। तो अब यहाँ से हम, हम कितनी मुद्राएं निकाल सकते हैं, इसको कहा जाता है स्पेशल ड्राइविंग राइट, ठीक है। ये स्पेशलिटी वर्ड एक जैसा दिख रहा है, ये आपको कंफ्यूज करने के लिए दो ऑप्शन डाले गए। स्पेशल ड्राइविंग राइट्स होते हैं जो कि जितना हमने आईएमएफ में योगदान दिया है वहाँ के फंड बनाने में, मान लीजिए हमने एक बिलियन डॉलर दे दिया है, ठीक है, तो हमारा उसके हिसाब से एक कोटा बन जाता है जो इससे हम फंड ले सकते हैं, तो वो होता है स्पेशल ड्राइंग राइट्स। अगर हम जरूरत नहीं है तो वो उनके पास पड़ा है, अदरवाइज उस कंट्रीब्यूशन की वजह से जो हमने योगदान दिया है स्पेशल ड्राइंग राइट्स हो जाते हैं, ठीक है। भारत के पास राइट है कि वो उसमें से कुछ उनसे ले सकता है, पैसे ले सकता है। तो इसका जो कोटा हाल ही में बढ़ा दिया गया है स्पेशल ड्राइंग राइट्स का, यही हमारा सही आंसर हो जाएगा। Next question is special drawing rights is the alternate reserve currency. ये अल्टरनेट रिजर्व करेंसी है floated by the International Monetary Fund. ये अल्टरनेट रिजर्व करेंसी है जो कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा जो है एक करेंसी फ्लोट की जाती है। Using the SDR the member countries can freely perform forex transaction among themselves. इसको यूज करके जो है जो मेंबर कंट्री है आपस में जब व्यापार करते हैं, फोरेक्स फॉरेन एक्सचेंज का ट्रांजैक्शन करते हैं, इस करेंसी को यूज कर सकते हैं। SDR form a part of India total forex reserve as at particular time. तो भारत का जो जो विदेशी मुद्रा भंडार है उसमें एसडीआर को भी काउंट किया जाता है, ठीक है, डॉलर कितने हैं वो सारी चीज़ों को तो एसडीआर भी काउंट करते हैं। Recently IMF has increase the SDR quota for India to 12.57 billion whose value is nearly 17.86 billion dollar. तो भारत का जो है कोटा इन्होंने बढ़ा दिया है, कहाँ इतना कर दिया, ये पूछेगा नहीं, लेकिन यहाँ पर ये पूछेगा स्पेशल ड्राइंग राइट जो है वो कौन जारी करता है या हमारी विदेशी मुद्रा भंडार का कौन सा जो है इनमें से पार्ट है और कौन सा नहीं है, ये पूछ सकता है। Who is current chief minister of Punjab? Very recent question है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। uh, कौन है अभी रिसेंट में एक मुख्यमंत्री पंजाब में बने हैं? अमरिंदर सिंह, प्रकाश सिंह बादल, राजेंद्र कौर भट्टल, चरणजीत सिंह चन्नी। अमरिंदर सिंह ये तो नहीं है क्योंकि this is the person who has resigned as the chief minister of Punjab. Again Prakash Singh Badal is also eliminated because Prakash Singh Badal is much past era कह सकते हैं, बहुत पहले की बात है। और राजेंद्र कौर भट्टल भी नहीं है। और हमारा सही आंसर होगा Charanjit Singh Channi. Charanjit Singh Channi is the next CM of Punjab, new CM Punjab, ठीक है। इससे पहले अगर पूछते हैं कि किसने रिजाइन किया है तो वो आंसर हो जाता है अमरिंदर सिंह ने जो है रिजाइन कर दिया है। सो 58 ईयर के हैं Charanjit Singh Channi, is appointed as new chief minister of Punjab from Congress party. Congress party से है, ठीक है, कांग्रेस पार्टी से पंजाब का नया मुख्यमंत्री जो है नियुक्त किया गया है, ठीक है। तो ये फोटो इसीलिए डाला गया है ताकि और जो है शार्प आपको मेमोरी में ये चीजें चली जाएं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as the governor of Punjab. इनमें से कौन जो है गवर्नर ऑफ पंजाब जो है अपॉइंट हुआ है? अब ये भी एक क्वेश्चन है क्योंकि गवर्नर ऑफ पंजाब जिसने इनको शपथ दिलाई है उस, उसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है। तो this is the वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि CURRENT AFFAIRS में हो सकता है। आर एन रवि, बनवारी लाल पुरोहित, गुरमीत सिंह, जगदीप धनखड़, इनमें से कौन है? सही आंसर है, है आप बता दीजिए अगर आपको पता है। आप साथ साथ कमेंट करते रहिए। Banwari Lal Purohit is the right answer. Banwari Lal Purohit, B is the right answer. Who is the working governor of the state Punjab. अब थोड़ा सा इनके बारे में भी जान लेते हैं। This is the person, formerly he was governor of Tamil Nadu. तो तमिलनाडु के जो है गवर्नर थे, अब उनको चेंज करके वापस पंजाब में लेके आया गया है। तो ये भी पूछ सकता है कि पहले कहाँ के थे, तो वो तमिलनाडु के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहते हैं कि Vijay Rupani who has recently recently resigned was the chief minister of which state. Vijay Rupani नाम के एक व्यक्ति हैं जिन्होंने जो है हाल ही में इस्तीफा देने वाले विजय रूपानी किस राज्य के मुख्यमंत्री थे? मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है। हिमाचल प्रदेश, पंजाब, छत्तीसगढ़, गुजरात। प्लीज आंसर, आप अपना कमेंट में आंसर दे सकते हैं, अदरवाइज हम आंसर की तरफ बढ़ते हैं। राइट आंसर इज गुजरात। वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे, ठीक है, और वहां से उन्होंने रिजाइन दे दिया है। अब देखते हैं कि उनकी जगह किसने ली। Bhupendra Patel. New chief minister of Gujarat is Bhupendra Patel, जो गुजरात के सत्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में जिन्होंने शपथ ली है। तो Bhupendra Patel is new chief minister जो कि विजय रूपानी की जगह पर आए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं जल्दी से। Next question is who is author of book human rights and terrorism in India. कौन ह्यूमन राइट्स और टेररिज्म इन इंडिया पुस्तक का जो है लेखक है? ह्यूमन राइट्स एंड टेररिज्म ये पुस्तक है इन इंडिया, इसके लेखक कौन है? अजित डोभाल, सुब्रमण्यम स्वामी, बिपिन रावत, शशि थरूर। तो सारे ही जाने पहचाने नाम है। अब एक इनसे क्वेश्चन से हम देख सकते हैं कि अजित डोभाल जो है ये नहीं है, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अगर आपसे पूछा जाए क्वेश्चन में, who is national security adviser, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है अभी, तो वो अजित डोभाल है। तो ये तो नहीं है, इन्होंने पुस्तक नहीं लिखी है। उसके बाद Subramanian Swamy, this can be the answer. Bipin Rawat को एलिमिनेट कर दीजिए अभी, क्योंकि Bipin Rawat is C D S, first C D S of India, ठीक है। देखिए भारत में एक नेवी होती है नौसेना, एक दूसरा होता है एयरफोर्स, ठीक है, उसके साथ साथ एक होता है इन्फेंट्री, थल सेना। अब देखिए नेवी, एयरफोर्स, इन सब के अलग अलग चीफ होते हैं, लेकिन जब इनको इकट्ठे मिलकर युद्ध के टाइम पे काम करना पड़े तो इनको कौन कमांड करेगा? इनके तो अलग अलग चीफ है, उनके अंदर कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए जो है एक नई पोस्ट क्रिएट की गई जिसको कहते हैं चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, जो उस समय पर इन तीनों को गाइड करेगा कैसे काम करना है। तो first C D S of India, chief of defence staff जो है वो बिपिन रावत है, ठीक है। पहले ये जो है थल सेना के अध्यक्ष थे। शशि थरूर भी आंसर नहीं है, तो right answer is Subramanian Swamy. Subramanian Swamy जो बीजेपी पार्टी के हैं, तो उन्होंने एक पुस्तक लिखी है human rights and terrorism in India. इनका क्या मानना है कि भारत में ह्यूमन राइट्स पे ध्यान देने की वजह से बहुत सारे फॉल्ट हुए हैं। भाजपा सांसद सुब्रमण्यम स्वामी का कहना है कि 1999 में अफगानिस्तान के कंधार में अपहृत, 1999 में क्या हुआ, अफगानिस्तान में काठमांडू से एक हमारा विमान अपहरण करके ले गए थे तालिबानी आतंकवादी, और वो कंधार में जाके उतार दिया था। तो वहां पर हमने तीन बहुत ही डेडली टेररिस्ट को छोड़ दिया था अपने 300 के आसपास लोगों को बचाने के लिए, ठीक है। तो कहते हैं कि इस तरीके से जो उन्होंने हमें ब्लैकमेल किया और हमें सरेंडर करना पड़ा, ये एक भारत के आधुनिक इतिहास में सबसे खराब आत्मसमर्पण है। तो ह्यूमन राइट्स वाले जो हैं उनको बचाते भी रहते हैं, आतंकवाद को बढ़वाते रहते हैं, ऐसा इनका मानना है और ऐसी पुस्तक इन्होंने लिखी है। चलिए next question is, where was Swachhata Pakhwada 2011 launch? 2021 का स्वच्छता पखवाड़ा जो है, पखवाड़ा क्या होता है, 15 दिन का टाइम, ठीक है। तो 15 दिन तक स्वच्छता पखवाड़ा मनाया गया, हर साल मनाया जाता है। 2021 में कहाँ शुरू किया गया, इसका सही आंसर बता दीजिए। मार्मोगोवा पोर्ट ट्रस्ट, उसके बाद है Cochin port trust, Jawaharlal Nehru port trust and Nhava Sheva international container terminal. एक तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको बहुत सारी चीजें पता चलेगी। पहले इसका आंसर देख लेते हैं कि 2021 का स्वच्छता पखवाड़ा was launched at Cochin port trust. तो कोचिन पोर्ट कहाँ पर है, सबसे पहला क्वेश्चन तो ये केरला में हो गया। एक आंसर हो गया कि स्वच्छता पखवाड़ा 2021। मार्मा गोवा गांव, तो मार्मा गांव जो है यहाँ से गांव है तो गोवा में है, ये थोड़ा सा ऐसा हिंट बना सकते हैं। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ये मुंबई में है, ठीक है। अब मुंबई पोर्ट पे बहुत ज़्यादा लोड था, इसी वजह से वहीं पर मुंबई में ही एक और पोर्ट बनाया गया है, न्हावा सेवा इंटरनेशनल कंटेनर कर टर्मिनल। तो ये सारे मुंबई में, दोनों मुंबई में है, एक केरला में है। और हमारा आंसर क्या है, कोचिन पोर्ट, जहाँ से स्वच्छता पखवाड़ा शुरू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देख लेते हैं क्या क्या है इसके अंदर। सितंबर 2016 को जो है क्या किया गया, कोचिन पोर्ट ट्रस्ट में स्वच्छता पखवाड़ा 2021 का शुभारंभ किया गया और सभी विभागों में स्वच्छता की शपथ दिलाई गई। इस अवसर पर पत्तन क्षेत्रों में श्रमदान सफाई कार्य प्रारंभ किया गया। पतन क्या होता है, बंदरगाह, उस क्षेत्र में जो है श्रमदान किया गया, लोगों के द्वारा सफाई का काम किया गया फ्री में ही। और पखवाड़ा गतिविधियों के दौरान बंदरगाह के क्षेत्र के भीतर जो कार्यस्थल थे, कार्यालय थे, ऑफिस थे, प्रीमिसेस थे, शिल्प थे, उन सभी में जो है सफाई की गई। और देखिए स्वच्छता पखवाड़ा एक पर्यावरण जागरूकता अभियान है जिसे स्वच्छ भारत मिशन के तहत शुरू किया गया है। तो स्वच्छ भारत मिशन का ही पार्ट है। तो ये ऐसा नहीं कि यहाँ यहाँ पर हुआ, सभी पूरे देश में वैसे होता है, लेकिन शुरुआत कहाँ से की गई, कोचिन, कोचिन पोर्ट ट्रस्ट से। This is our last question for today. Which state has been adjudged first in the country in installation of off-grid solar pumps under PM Kusum scheme? Scheme. तो पीएम कुसुम योजना, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि ये क्या है। उसके तहत ऑफ ग्रिड सौर पंपों की स्थापना, ऐसे पंप जो कि सौर ऊर्जा से चलते हैं और ऑफ ग्रिड है, मतलब ऑन ग्रिड मतलब ग्रिड से जुड़े हुए हैं, लेकिन ये ऑफ ग्रिड पंप है। स-, मतलब सबसे पहले किस राज्य को, सबसे पहले किस राज्य को चुना गया है, मतलब फर्स्ट कौन आया है, ठीक है, इस मामले में, कुसुम योजना के मामले में। तो राइट आंसर इज बताइए, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश में। Haryana is that state which stood first at first place, ठीक है। इस योजना में सबसे ज़्यादा जो है सोलर पंप लगाए गए हैं कुसुम योजना के द्वारा हरियाणा में, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं, कुसुम योजना भी पूछी जा सकती है। Haryana has been adjudged first in the country in installation of off grid. देखिए ऑफ ग्रिड क्या होता है, जितनी भी हमारी बिजली की लाइन है वो एक ग्रिड से जुड़ी होती है, ठीक है। तो अगर कोई सोलर पंप हमने लगाया वो इस ग्रिड से भी जुड़ जाता है, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि सोलर पंप नहीं चल रहा तो ये बिजली विभाग को बिजली बेच सकते हैं, अगर ये ग्रिड से ऑन ग्रिड है तो ग्रिड से जुड़े हुए हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा ऑफ ग्रिड मतलब वो अकेले हैं, अभी वो ग्रिड से नहीं जुड़े हैं, उसकी लाइट को और कहीं यूज नहीं कर सकते, तो ऑफ ग्रिड उनको बोलते हैं। तो ये प्रधानमंत्री किसान, देखिए कुसुम का फुल फॉर्म पूछ सकता है, किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, पीएम प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, इसमें इंस्टॉलेशन की गई है चौदह हजार चार सौ अठारह पंप्स की, ठीक है, against the fifteen thousand sanction pump for the year. हालांकि सैंक्शन पंद्रह हजार किए थे लेकिन चौदह हजार चार सौ अठारह ही लगाए हैं सोलर पंप एक ही साल के अंदर हरियाणा के अंदर। तो हरियाणा जो है इसमें फर्स्ट आया है। So this is our last question. तो आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है, लेकिन हम एक रूटीन अपनाएंगे कि एक कुछ थोड़ा सा मोटिवेशन बात करेंगे। तो मेरी कोटेशन फेवरेट है कि आराधन का तुम दृढ़ आराधन से दो उत्तर। कभी इस बारे में बात करेंगे एक हम स्पेशल मोटिवेशन टॉक के दौरान। तो आराधन का मतलब है कि वर्शिप या मेहनत का तुम मेहनत से उत्तर दो। आप सभी जानते हैं कि आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको कंपटीशन फेस करना पड़ता ही है और कंपटीशन बहुत हाई लेवल पे हो जाता है, ठीक है। तो कंपटीशन का उत्तर आप और ज़्यादा हार्ड वर्क से दे सकते हैं। अगर कोई चार घंटे पढ़ता है आप छः घंटे पढ़िए, अगर कोई छः घंटे पढ़ता है आठ घंटे पढ़िए, ठीक है, उसका उत्तर आप दे सकते हैं। दूसरा, फाइट फॉर योर सेल्फ, अपने लिए आप खुद रिस्पॉन्सिबल है, आप किसी और को दोष नहीं दे सकते, अपनी गरीबी को दोष नहीं दे सकते, माँ बाप को दोष नहीं दे सकते। अगर आपने ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन कर लिया और कोई कोर्स कर लिया और तैयारी कर रहे हैं, ट्वेल्थ तक तो माँ बाप की जिम्मेवारी मानी जाएगी, लेकिन अब आप बड़े हो गए हैं, अगर आप सफल होंगे असफल होंगे तो आप खुद जिम्मेदार हैं, इसलिए जल्दी से पढ़ना शुरू कर दीजिए। मेक योर सेल्फ प्राउड, और उस मेहनत से अपने आप को सक्सेसफुल करके अपने आप को प्रूव कीजिए। बहुत सारे लोग आपको डीमोटिवेट करते होंगे, तुमसे कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है, तुम कुछ नहीं होगा ऐसा करने से, मेहनत से कुछ नहीं होगा। Prove yourself to yourself, ठीक है, अपने आप को प्रूव करो, कॉन्फिडेंस आएगा जिंदगी जीने में। You can do anything with hard work. अगर हार्ड वर्क करेंगे तो आप कुछ भी अचीव कर सकते हैं, नो डाउट, कोई भी मंजिल जो है मुश्किल नहीं, ठीक है।
कोई भी लक्ष्य लक्ष्य आपके साहस से बड़ा नहीं और हारा वही जो लड़ा नहीं। A winner is a loser who tried once more. तो कोई भी विनर जो है वो हम वो वैसे लूजर ही है। मान लीजिए एक आदमी ने निन्यानवे बार ट्राई किया और सौवीं बार वो सफल हो गया, तो उसने एक बार और ट्राई किया। तो नेवर क्विट, अपने आप को किसी से कम नहीं समझना है। आपके अंदर किसी चीज़ की कमी नहीं है, दिमाग सबको बराबर है। अगर थोड़ा बहुत आईक्यू में प्रॉब्लम है तो उसका काउंटर आप हार्ड वर्क से कर सकते हैं। ज़्यादा हार्ड वर्क जो है वो कामयाब होता है। ज़्यादा आईक्यू वाला बंदा रह जाता है लेकिन ज़्यादा हार्ड वर्क वाला बंदा कभी नहीं रहता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं एक नया जर्नी जो आज से हमने शुरू की है। इसको हम कंटिन्यू करेंगे DAILY CURRENT AFFAIRS के रूप में। और मैं KAPIL SHANDILYA आप सभी से विदा लेता हूं। आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट कीजिए, यूजफुल लगा है तो जरूर लाइक कीजिए, ठीक है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। इसके अलावा आप जरूर हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए और यूट्यूब चैनल से जो रूटीन में जुड़ जाइए, क्योंकि बहुत कुछ आने वाला है। जो अभी शुरुआत है वो एक पूरी यात्रा, एक बहुत कलरफुल यात्रा में बदलने वाली है जो आपको आपके एग्जाम में प्रिपरेशन में हेल्प करेगी। चलिए मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, खुश रहिए, खूब मेहनत कीजिए।